कॉंग्रिस की भारत जोडो यात्रा आएं दिनों भाजपा नीताओ और समर्थकों के निशाने पर रहती है ऐसे में हाल ही में भाजपा IT Cell Head अमित मालविया ने ये वीडियो ट्वीट किया इसे शेर करते हुए अमित मालविया ने कहा कि राहूल गांदी ने बिना कैमरे के पगड़ी पहनने से इंकार कर दिया भाजपा नेता मजिंदर सिंग सिरसा ने भी ये वीडियो ऐसे ही दावे के साथ ट्वीट किया इसे शेर करने वाले यूजर्स के लिस्ट में भाजपा नेता तजिंदर पाल सिंग बगगा भाजपा नेता चेतन बरागटा और टीवी नैन भारतवर्श के पत्रकार तनमय शंकर शामिल है तो क्या वाकई में कैमेरा की गैर मौझुदगी में राहुल गांदी ने पगड़ी पहनने से मना कर दिया गौर करे कि वाइरल वीडियो में न्यू स्टेट पंजाब का लोगो है इस आधार पर हमने उनका फेस्बुक पेज चेक किया और हमें ये वीडियो मिला यानि राहुल गांदी फोटो खिच्वाने आई महिला को मना कर रहे थे राहुल गांदी का दस्तार सजाने वाले मंजीत सिंग फिरोसपुर्या का ये इंटर्व्यू फेस्बुक पर पोस्ट किया गया है वहीं इस यूटूब वीडियो में उन्हें राहुल गांदी की पगड़ी बानते हुए देखा जा सकता है औल्ट न्यूज में इस पूरे मामले में मंजीत सिंग फिरोसपुर्या से बात की उन्होंने हमें ये बताया हाँ जी सार नमस्कार में जी सिंग फिरोसपुर्या बोराओं सार जिस ने राहुल गांदी जो को पगड़ी पहनी है और बात ऐसी है कि जो में जिंदर सिर्शा कर रहा है ना बिल्कुल फेक है दरसल जिस टाम हम पगड़ी पहने लगे था उसके उससे पहले कुछ लोगों ने मेरे बार इन्फोमिशन दी कि बंदा प्रफेशनल पगड़ी जो बांधने के लिए और एक लड़की ने बीच में आके बोला कि मैं आप से एक फोटो करवाना चाहती हूं और राहुल गां गांधी जो पगड़ी पहनी थी और उन्होंने अपने मथे से लगा के और रिस्पेक्ट देके पूरी अच्छे तरीकी से पगड़ी जडिया अपने उबनवाई थी ऐसी कोई बात नहीं है कोई उसने प्रफोगंडा ने खड़ा किया पगड़ी को लेके बहुत अच्छे स पगड़ी नहीं खिचवानी लेकिन भाजपानेता उन्हें ये जूठा दावा चलाया कि राहुल गांधी ने बिना कैमरे के पगड़ी बादने से मना किया